delhipolice हो या हरियाणा, punjabpolice हो या राजस्थान, हर राज्य की पुलिस अब राज्य से अपराध खत्म करने के लिए गैंगस्टरों को ठोकने के काम में लग गई है और एक एक कर सारे गैंगस्टर या तो मारे जा रहे हैं या फिर उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। दो दिन पहले अभी हरियाणा के सोनीपत में delhipolice की क्राइम ब्रांच और सोनीपत एसटीएफ ने साथ मिलकर gangsterhimanshubahu के तीन गुर्गों को एनकाउंटर में ठोक दिया। इस घटना के अगले ही दिन पंजाब के मोहाली में पुलिस और गैंगस्टर में एक बार फिर से मुठभेड़ हुई, जिसमें एक गैंगस्टर को गोली लगी है। गैंगस्टरों ने मुठभेड़ से पहले टोल पर फायरिंग की थी। गाड़ी पर लिख रखा था ऑनलाइन ड्यूटी बीएसएनएल। दरअसल पंजाब के मोहाली के नजदीक पटियाला जिले की हद में पुलिस का गैंगस्टरों से एनकाउंटर हुआ, जिसके बाद दो गैंगस्टर दीपक और रमनदीप सिंह गिरफ्तार हुए हैं। पुलिस और गैंगस्टरों के बीच मुठभेड़ में कुल 10 राउंड फायरिंग हुई है। पुलिस की जानकारी के मुताबिक इन दोनों बदमाशों ने पटियाला में देर रात रजतपुरा के पास टोल प्लाजा पर फायरिंग की थी। इसके बाद शराब ठेके में भी गोलियां चलाई थी। मोहाली से पटियाला लौटते वक्त पुलिस ने उनका पीछा किया, जिसे देखकर उन्होंने पुलिस पर भी फायरिंग कर दी, जिसके बाद जवाबी कार्रवाई में एक गैंगस्टर घायल हो गया। इसके बाद पुलिस ने दोनों गैंगस्टरों को काबू किया। उनसे एक रिवॉल्वर और एक पिस्टल भी बरामद हुआ है। पकड़ा गया गैंगस्टर दीपक जालंधर का, जबकि रमनदीप पंजाब के बठिंडा का रहने वाला है। दोनों बठिंडा नंबर की कार में सवार थे, जो रमनदीप के नाम पर रजिस्टर्ड बताया जा रहा है। वो विदेश में रहने वाले गैंगस्टर के इशारे पर वारदातों को अंजाम दिया करते थे। इस मामले में डीजीपी गौरव यादव ने कहा है कि 12 घंटों के भीतर दो वारदातों को पंजाब की पुलिस ने सुलझा लिया है। पुलिस के मुताबिक गैंगस्टरों ने बीती रात पटियाला में धरड़ी जट्टा टोल प्लाजा के कर्मचारियों से भी झगड़ा किया था। इसके बाद उन्होंने वहां पर फायरिंग की थी, जिस दौरान वहां पर टोल में लगे सीसीटीवी कैमरों में वो कैद हुए थे। पुलिस के मुताबिक रात से उनकी टीमें लगी हुई थीं। रविवार को दोनों गैंगस्टर मोहाली से पटियाला की तरफ जा रहे थे। ऐसे में इसकी सूचना मिलने के बाद पुलिस तुरंत हरकत में आई। एसएचओ सिटी सदर और बनूट की टीमों ने गैंगस्टरों का काफी दूर तक पीछा किया। आगे एक पुल था तो दोनों तरफ से पुल को घेर लिया गया। रमनदीप उस वक्त गाड़ी चला रहा था, जबकि दीपक गाड़ी की कंडक्टर साइड पर बैठा हुआ था। पुलिस ने इन्हें सरेंडर करने के लिए कहा, लेकिन इन्होंने पुलिस पर ही फायरिंग कर दी। एक गोली राजपुरा सदर थाना के एसएचओ की गाड़ी पर भी लगी है। पुलिस ने जब बदमाशों की गोली की जवाबी कार्रवाई की तो एक गोली गैंगस्टर के कार के शीशे पर लगी, जिससे घबराकर वो वहां से भागने लगे। दीपक लेफ्ट भागा और फायरिंग करता रहा। इस बीच कच्चे रास्ते पर पुलिस ने गैंगस्टर दीपक के पैर में गोली मार दी, जिसके बाद वो वहीं पर गिर पड़ा। दोनों बदमाशों की पिस्तौल बरामद कर ली गई है। इनके आपराधिक रिकॉर्ड की जांच की जा रही है। जिस गाड़ी में गैंगस्टर थे उस पर ऑन ड्यूटी बीएसएनएल लिखा था, इसकी भी पुलिस जांच कर रही है। पुलिस के मुताबिक दोनों घटनाओं के दौरान इन्होंने रात को बदमाशी की थी। अब इनका मेडिकल करवाया जाएगा, इसके बाद साफ हो पाएगा इन्होंने नशा भी किया था या नहीं। इस पूरे मामले में योगेश शर्मा जो एसपी हैं, उन्होंने कहा है कि देर रात दोनों आरोपियों ने पटियाला में दो वारदातें की थी। डीएसपी राजपुरा की देखरेख में टीमें आरोपियों की तलाश कर रही थी। फिलहाल ये गैंगस्टर किस गैंग से संबंधित हैं, इस पर जांच चल रही है।